नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, very good evening to all of you, मैं आयू श्रीवास्ताव आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ हमारे इस YouTube चैनल में और आज के इस वीडियो में हम class 9th का chapter number 2 start करने जा रहे हैं जो कि हमारा is matter around us pure, इसमें हम पढ़ेंगे matter से related, देखिए first chapter में हमने जो matter के ऊपर based chapter था उसमें हमने matter का classification किया था किसके base पर, on the basis of state, इस chapter में हम जो classification करेंगे वो करेंगे on the basis of composition, ठीक है, तो इस chapter में अच्छा एक important news और है, जो भी बच्चे 2023 का exam देने वाले हैं, 9th class में, तो उनके लिए एक good news यह है कि इस chapter में से थोड़ा portion कम हो गया है जो कि है हमारा separating the components from a mixture यह वाला जो यह वाला जो portion है, यह यह इस chapter में से हटा दिया गया है, तो खुश हो जाव जरुदी से, क्योंकि यह वाला जो portion था यह बहुत lengthy था, और यह हटा दिया गया है, तो यह आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है, अब देखिए, इसमें हम फिर से classify करेंगे matter को, तो द पोजिशन, देखे, सबसे पहली बात, अगर आप से कोई कहे, कि आप जो दूध लेने जाते हो, या कोई भी चीज़ है, दूध का example ले लो, दूध लेने जाते हो, तो आप क्या देखते हो, उसकी purity कि यह दूध प्योर है, या इंप्योर है, उसमें पानी तो नहीं मिला द हो सकता है, उसके सबसे मिल्क प्योर, नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, क्योंकि वो क्या देखेगा, इसमें बहुत सारे factor देखेगा, वो यह देखेगा, कि इसमें protein कितना है, इसमें fat कितना है, इसमें carbohydrate कितना है, है ना और इसमें मिनरल्स कितने हैं और इसमें विटमिन्स कितने हैं यह सब चीज़ें वो देखेगा तो आप मुझे एक बात बताईए जब इतनी सारी चीज़ें एक ही हमें सबस्टेंस में मिल रही हैं तो क्या वो सबस्टेंस प्यॉर हो सकता है नहीं हो सकता ना नहीं हो सकता तो ये दूद ये मिलक उस साइंटिस्ट जो भी इसको इसकी स्टड़ी करेगा उसके लिए ये प्यॉर नहीं होगा ये इंप्यॉर होगा तो हम मैटर को किस तरीके से क्लासिफाई करते हैं on the basis of composition वो हम देखने वाले देखिए मैटर को क्लासिफाई हम करते हैं अच्छा एक चीज और पिछले चैप्टर में हमने पढ़ा था मैटर को क्लासिफाई करना on the basis of state तो जिसने भी वो वीडियो नहीं देखे हैं फर्स्ट चैप्टर के तो आप देख सकते हो उससे आपको और ज्यादा क्लियर हो जाएगा अच् सब्स्टेंसेज और दूसरा होता है मिक्सचर दूसरा क्या होता है मिक्सचर प्यॉर सब्स्टेंसेज को हम फिर से क्लासिफाई करते हैं एलिमेंट में और कंपाउंड में ठीक है ना वही और मिक्सचर को हम क्लासिफाई करते हैं फिर से दो पार्ट में जो की होता है एक होता है हमारा homogenous mixture homogenous mixture और second is heterogeneous mixture heterogeneous mixture तो इस तरीके से हम matter को on the basis of composition classify करते हैं matter के दो टाइप होते हैं पहला pure substances और दूसरा mixture फिर further हम इसको divide करते हैं pure substance को दो पार्ट में element और compound की form में फिर ऐसे ही mixture को हम divide करते हैं दो पार्ट में homogenous mixture और heterogeneous mixture आज हम क्या पढ़ने वाले हैं आज हम ये pure substance के बारे में पूरी जानकारी लेंगे क्या होते हैं pure substances उनके types पढ़ेंगे element और compound के बारे में ठीक है तो एक एक करके हम इसको पढ़ना start करते हैं तो चलिए सबसे पहले हम पढ़ते हैं pure substances के बारे में क्या होते हैं pure substances ठीक है क्या होते हैं pure substances तो देखें pure substances क्या होते हैं pure substances it is a single form of matter it is a single form of matter पहला पॉइंट यही है कि single form of matter से बने होते हैं means अगर आपको कोई pure substances रख दिया जाए तो आप उसमें पहचान नहीं पाओगे कि इसमें यह किस चीज से मिलकर बना हुआ है समझ में आया दूसरा क्या होता है कि it is a single form of substance दूसरा है हमारा it is made up of made up of one kind of particles it is made up of one kind of particles ठीक है ना वई यह एक ही टाइप के particles से मिलकर बने होते है ठीक है तीसरा it is always home genius homogeneous in nature तीसरा पॉइंट यह है कि यह homogeneous होते है क्या नेचर में जैसे example में हम देखें water water का formula क्या होता है h2o होता है means उसमें दो molecules दो atom होते है hydrogen के एक atom होता है किसका oxygen का तो अगर आप से कहा जाए कि water है एक glass उसमें से आप मुझे hydrogen बताओ कहा है hydrogen के atom और कहा है oxygen के atom तो आप नहीं बता पाओगे इसका मतलब यह homogeneous होते है नेचर में चौथा it it cannot it cannot be broken it cannot be broken out into simple substance by chemical and physical method यह जो pure substances होते हैं इनको हम simple substance में chemical और फिजिकल मेथड से हम इनको नहीं broke break कर सकते ठीक है और क्या है फिफ्थ पॉइंट है हमारा कि दा मेल्टिंग कि एड़ कि बॉइलिंग पॉइंट कि आर कॉंस्टेंट इनका जो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट होता है वो constant होता है जैसे हम वॉटर का एक example लें वॉटर का जो मेल्टिंग पॉइंट होता है हां मेल्टिंग पॉइंट अगर देखें हम वॉटर का तो मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है वर्टर का 0 degree celsius means जो ice होती है ice क्या है water यह है ice का formula भी water का ही होता है h2e होगा ice का तो ice जो होती हो 0 degree Celsius पे melt होना start कर देती है और यदि हम boiling point देखें उसका तो 100 degree Celsius है बार बार change नहीं होता एक है जो fix है मतलब constant है तो इसका melting point भी क्या होता है constant होता है ठीक है तो इतने point समझ में आ गई अब जिस जिसने भी note कर लिया है वो बहुत अच्छी बात है उनके लिए clapping होनी चाहिए क्योंकि आप जितना अच्छी से अपने हाथ से note बनाऊगे वो सबसे best notes होते हैं और जिनोंने भी note नहीं किया है तो आप एक बार screenshot ले लिजिए इसका एक important पॉइंट और लिखाना रहे गया इसमें यह सिक्स है यहां पर लिख देता हूं दे है अगा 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 फिक्स्ट कंपोजीशन होता है वो क्या होता है होता है हमेशा ऐसा नहीं है कि कितना भी मिला दो आप तो कोई प्यॉर सब्स्टेंस बन जाएगा सपोस्ट करो कोई hydrogen में अगर कितनी ऑक्सीजन मिला दो तो ऐसा नहीं वाटर ही बनेगा वाटर के लिए अलग सब्सक्राइब एक डिसक्स कर लेते हैं एक सिंगल फॉर्म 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 होता है दूसरा इप वन काइंड़ फॉर्टिकल से मिलकर बने होते हैं इनको आप पहचान नहीं सकते कि इसमें क्या-क्या मिला हुआ है चौथा इनको आप ब्रेक नहीं कर सकते सिंपल फिजिकल और केमिकल मेथड से इनका जो मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट होता है वो इसे पॉइंट होते हैं इन इसको सिकरितु पॉजिशंस में होते हैं तो आप हम पढ़ेंगे element के बारे में element क्या होता है प्योर सब्स्टेंस के दो टाइप थे ना element और compound तो अब हम element के बारे में पढ़ते है element क्या होता है what is element तो देखिए element को हम पढ़ते है heading लगाई है element element की करेंगे देखिये ना तेखिये अब्य बसक्यों 주ों टेखिय西चेश को थियरला कि से आपने डरिया डरिय मैं out में थेज़द खरिद्य मैं अल्डरिम डरिया eco which have same number of same number of nuclei which have a same number of proton which have a same number of proton proton in their nuclei element element atoms which have a same number of atoms elements atoms which have a same number of protons which have a same number of protons it is denoted by it is denoted by symbols it is denoted by symbols and it is sulfur but it is silicon is silicon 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 we know we know we know we know we know we know compound we know know we know जंआ पर-फ नह ए टाइपस झाए टाइपस स outrageous है किया यह दिफ़ेंट सो एलिमेंट से मिलकर बने होते हैं या हम क्या सकते हैं different types of elements के atoms से मिलकर यह बने होते हैं first point second point is कि आउलस। अब चुक्कि यह pure substance का ही एक पार्ट है तो इसी लिए यह भी homogenius होंगे दे आर कि ओल्वेस Homogeneous in Nature In Nature Homogeneous in Nature Example NaCl और क्या हो गया H2O और Sugar है ना यह सब क्या है यह सब compound है ठीक है अब आप बोलोगे कि इसमें भी तो दो टाइप के एटम प्रिजेंट है तो फिर तो यह mixture हो गया sodium भी प्रिजेंट है chlorine भी प्रिजेंट है sodium means sodium chloride common salt जो होता है आप यूज करते हो घरों में वही है यह common salt NaCl ठीक है तो आप यह बोलोगे कि इसमें तो दो टाइप के एटम प्रिजेंट है तो यह भी तो मिक्स्चर हो गया लेकिन सबसे बड़ी बात यह होती है इसमें कि एक फिक्स्ड प्रपोर्शन में रहते हैं ले एव अधे वर आव आ फिक्स्ड प्रपोर्शन मैं फिक्स्ड प्रपोर्शन या फिक्स्ड कंपोजिशन यही में मिक्स्चर और कंपॉण्ड में डिफरेंस होता है जैसे कमपाउंड क्या होते हैं उनमें फिक्ष्ट प्रपोर्शन नहीं होता जैसे आप शुगर लो शुगर एक कमपाउंड है वाटर लो वाटर भी एक कमपाउंड है दोनों को मिक्स कर दो अगर आप एक चमप शुगर डालो तो भी चाश नहीं बनेगी आप 10 कुंटल शुगर डालोगे तो भी चाश नहीं बनेगी ठीक है लेकिन क्या आप अगर आप बहुत सारे एटम सिर्फ सपोस करो आपने आटम मिक्स कर दिए किस bounded sodium के किसमे 10 atoms of Cl मैंने Joanna ICL बनेगा नहीं बनेगा Compound नहीं बनेगा तो इसका मतलब यह compound इसलिए होते हैं क्योंकि यह क्या है इनमें fixed composition होती है इनमें क्या होती है fixed composition होती है और सबसे important चीज यह है इसमें सबसे important चीज यह है आन्यू compound आफ आन्यू कंपाउंड और फोर्म्ड या न्यू सबस्टेंस और फोर्म्ड सबस्टेंस लिकू जादा बेटर रहेगा तैन्यू सबस्टेंस और इस फोर्म्ड आफ्टर दा कॉंस्टिट्वेंट कंबाइंड आफ्टर दा कॉंस्टिट्वेंट कंबाइंड मीन्स इसका मतलब यह है कि को एक नियू कममाइंड फॉर्म होता है जब आप दो कंबाउंड को आपस में मिक्स करते हो जैसे एने सीयल ले लिया आपने प्लस H2O ले लिया आपने तो क्या बनेगा भई यह बनेगा एने ओ एच प्लस एक नया कंपउंट फॉर्म नमक था और एच्ट लेकिन जब एच्छ आपने रीक्शन कराई तो एनियोच बन गया और एक एसिल एक सडर्ट है तो यह अला कंपाउंट बन गाए कर इस तरीके से एक आप है है तो यह क्या है एक लाइस इसके खोनिक वी बड़ते हैं छिए निदो यह दो यह दो में जब लिक्षिक करांघ झूए इन Почему क्या क्या बना हमारे नए compound बने इसका मतलब कि यह जब mix होते हैं आपस में तो क्या करते हैं यह एक नया compound form करते हैं ठीक है और लेकिन अभी हमने देखा था कि शुगर और जब हमने water को mix किया था तब नया compound बन रहा था वहां पर भी चाशनी बन रही थी लेकिन आप चाशनी सुगर को आप क्या कर सकते हो water से अलग कर सकते हो physical chemical method से लेकिन अभी मैंने प्यॉर सब्स्टेंस में बताया था कि आप प्यॉर सब्स्टेंस में आप ब्रेक नहीं कर सकते इन compounds को simple physical chemical method से तो यहां पर यह point लिखना की जरूरी है और इनकी ना जब यह new compound बनते हैं तो इनकी जो है different property होती है है इनकी जो प्रॉपर्टी होती है वो different होती है समझ में आया किस से पुराने वाले से अभी हमने कराया था एन्यों प्लस HCl क्या था वो एन्यों बेस था एक्षियल एसिड था जब हमने reaction कराई तो क्या बना एन्यों बना जो कि विल्कुल उसकी प्रॉपर्टी मेंच नहीं करती एन्यों एक्षियल जे और वाटर की भी प्रॉपर्टी मेंच नहीं करती तो वह अलग चीज है ना अलग चीज होई थी तो new substance जो बनते हो उसकी प् कि असीज हो गया आने ओंच हो गया गया है पैसे हो गया हमच सीया यह हो गया यह तो यह सारे क्या हैं यह कॉंपाॉंड है आप इन सबकों मिलाओं तो एक यह इनकी एक पहली बात इनका जो एतम हैं जो पार्टीकल alnoag वह न्पॉपॉर्टिकन में एक दिफरेंट मीः आने वाले जो original जो compound थे उनसे समझ में आया तो यह था आज का वीडियो लेक्चर जिसमें आमने सीखा compound और element आई होप आपको समझ में आया होगा और कुछ इसमें बचा नहीं है हाँ एक element पर और है एक चीज और सुन लो element में element के कतने type होते हैं 3 टाइप होते हैं element में कराना भूल गया था element में थीन type होते हैं ध्यान से सुन लेना आप लोग ठीके है element के 3 टैप कौन-कौन से होते हैं compound sana नैपको बता दिया पूरी property एलिमेंट को हम फिर से तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं और वो तीन पार्ट होते हैं इसके पहला होता है मैटल दूसरा होता है नॉन मैटल नॉन मैटल एंधर वन इस मैटलॉइड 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 मैटल क्या होते हैं मैटल जनरली हार्ड होते हैं सॉलिड स्टेट में पाये जाते हैं और शाइनी होते हैं और भी प्रापर्टी है जैसे गुड कंड़क्टर ओफ हीट एंड एलेक्रिसिटी होते हैं ठीक है और लस्चरस होते हैं डक् थिन शीट में outta here कि या जा सकता है है ना फिर मैंटल होते सारे वह चीज होती से मैं आपको लिखाइर ओ tanto नोन में अन्य प्रॉपर्टी की यह होती है जेनरल यह सॉलिर्ड होते हैं है एंद हार्ड होते हैं एक्सेप्शन भी है इसमें एक्सेप्शन है जो कि मरकरी मरकरी एक मैटल है लेकिन वह लिकुड इस्टेट में पाया जाता है ठीक है रूम टेंपरेचर पर दूसरा यह मेलीएबल होते हैं कि तीसरा कर डटायल होते हैं है कि कह साथ इन में शाइनी सरफी सोती है इनकी ज्यादा तरर बहुत सारी प्रपार्टी आइब सेटी होते हैं आकि इन मेंसे ही जल्दी से पास हो जाती हे वीड Regular और cooling electricity electricity and heat and heat समाझ माया और यह क्या होते हैं नॉन मेटल वह सारे मेटल होते हैं जो जनरली हाड़ नहीं होते सॉफ्ट होते हैं एक और यह बीट करते हो तो उसमें से रिंगिंग साउंड आता है आप एमपल में मंदिर में कहीं जाते यह गंटी लगी होती बजाते ओंप तो कैसी रिंगिंग साउंड आता है लेकिन अगर आप कभी किसी प्लास्टिक की छीज़ को ठोको या उसको बीट करो तो उसमें जो है पर रिंगिंग साउंड नहीं आएगा तो यह भी एक पहचान है अब यह नॉन डॉक्टाइल होते हैं इनमें डख्टिली नहीं ओती डख्टिली यह शो नहीं करते non-ductile होते हैं ठीक है ना भई और shiny नहीं होते ज़्यादा तर और good conductor of heat and electricity नहीं होते हैं good conductor of यहाँ पर लिखना they are not they are not good conductor of heat and electricity यह good conductor of heat and electricity नहीं होते इन मैंसे heat or electricity पास नहीं होते हैं कि आप सोचो कि plastic की किसी चीज में से heat or electricity पास हो जा वो नहीं होगी हां सिर्फ एक exception है इसमें कि जो graphite होता है वो एक non-metal है लेकिन graphite जो pencil में आपकी नौक होती है ना उसको कभी इसे board में मत लगा देना दोनों तरब से शील कर current लग जाएगा क्योंकि वो एक non-metal तो है लेकिन एक exception भी यह उसमें कि उसमें एकिन आ के आम इप contrat रहते हैं है वरहा हम स्वंकें कर दूचते उर्भा कि legitimately टोच्ट किक कर दो DM दूचते हैं विच इसाफोड फॉप्स नोचत वन जोब दौकार से भड़भाट कर दूचते हैं sólo मे्स कहतार क canon चिरियें तो एसे आइस सब्स्तेंसित जो मेचल और नन मेचल दूनों की प्रॉपर्टि को हम पर्फटी को शो करते हैं उनको हम क्या मोलते हैं की अनको हम बोलते हैं मेतलॉई तो एक्जाम्पल गो देख से घ्के अversion तुरावसे निक जरमेनियम इसके हैं ठीक है और नान मेटल में एक्जाम्पल हो सकता है है ऑक्सीजिन कारवन बोर्ओं यह सब क्या यह इसके घ्जामपल है नान मेटली डिया और अगर आई हूप आपको को बहुत समझ में आयागा बहुत अत्तक अगर आपको फिर भी कोई डाउट है इसमें तो आप मुझसे कॉमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं मैं आपके क्वेश्चन का डेफिनेटली आंसर करूंगा तो अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे मिक्स्चर के बारे में उसके हैं धनकी है किस्चर को उस्माची से बारे में हमें आत्तक वारे में आपको तु